दोस्तों नमस्ते, आप सभी का the young kisan channel पर एक बार फिर से स्वागत है। भाई देखिए, जीरा जो है और धनिया, इसबगोल, सौंफ, इन सब की जो है बुआई फ़िलहाल चालू है। हालाँकि मौसम थोड़ा सा साथ नहीं दे रहा, जिस वजह से थोड़ी बुआई में देरी देखने को मिल रही है, यानी कि बुआई में डिले देखने को मिल रहा है। दोस्तों फिलहाल राजस्थान के जो बुआई के जो आंकड़े हैं वो तो सामने नहीं आए हैं, लेकिन राजस्थान में एक दिक्कत सामने ये आ रही है कि जो जीरा है उसके अंकुरण में समस्या पैदा हो रही है। कुछ दिन पहले जो जीरा बोया गया था उसमें जो है फुटाव जो है नहीं हो रहा, और इस बात की जो जानकारी है कई किसान भाई कमेंट करके भी जो है बता रहे हैं। दोस्तों कुछ किसान भाई कमेंट करके भी जो है इस बारे में जानकारी देते आ रहे हैं। जी हाँ, जैसे कैलाश बेनीवाल हैं, ये लिखते हैं कि भाई राजस्थान में जीरे की बुआई कम रहेगी, पहले मौसम की मार और फिर लाइट में बहुत अधिक कटौती की जा रही है, सात घंटे की जगह तीन से चार घंटे लाइट मिल रही है। अशोक रानेरी लिखते हैं कि राजस्थान में भी 25 प्रतिशत ही बुआई हुई है, जबकि 2023 में इस समय जो है 50 से 60 प्रतिशत बुआई हो गई थी। और राहुल कुमार लिखते हैं, बालोतरा ज़िला के गांव के आसपास जो है राजस्थान में 40 प्रतिशत ही बुआई हुई है, टेम्परेचर जो है हाई है, इसलिए जीरा की बुआई कम हुई है। अहमद खान लिखते हैं, राजस्थान में अभी तक जीरा की बुआई केवल 40 प्रतिशत तक हुई है। जोगाराम लिखते हैं कि बिजली की भारी कमी की वजह से जीरा बुआई पर इस बार भारी असर, राजस्थान के बाड़मेर शिव क्षेत्र में 30 प्रतिशत ही बुआई हुई है। ऐसे में ये कह रहे हैं कि भाई जीरा बुआई पर बुरा असर लग रहा है, आने वाले दिनों पहले तेज़ गर्मी और फिर बिजली की कटौती की वजह से जो है खेती नहीं हो पा रही और इससे पैदावार में बुरा असर आने वाले लोगों को मिल सकता है। जोगाराम ये बता रहे हैं कि भाई जिन किसानों ने जीरा की बुआई की है उनमें ज़्यादातर अंकुरित जीरा जो है नहीं हुआ। और ऐसी ही कुछ समस्या जो है दोस्तों फ़िलहाल गुजरात में तो नहीं आ रही, लेकिन राजस्थान में जो है हालात अभी ऐसे हैं कि जो बुआई है ऊंचे तापमान की वजह से कुछ इलाकों में जो है अंकुरण पर असर पड़ा है। देखिए पहले बो दिया जीरा और उस टाइम तापमान थोड़ा ज़्यादा था तो उसका जो है फुटाव जो है नहीं हुआ और किसानों को जो है रबी की फसल में अंकुरण की समस्या का जो है सामना करना पड़ रहा है। हालांकि ऐसे में किसान क्या है कि अभी थोड़ा मौसम जब साथ दे रहा है तो थोड़ा सा उस जीरे को जो है दोबारा की बुआई कर सकते हैं। कई जानकार बताते हैं कि भाई जीरा की जो बुआई का आदर्श समय है, जो एक आइडियल वक्त होता है, वो अक्टूबर के आखिर से नवंबर के मिड तक रहता है। लेकिन इस साल मौसम की जो बुआई के लिए जो मौसम होना चाहिए था, जैसा मौसम वो अनुकूल नहीं रहा। और राजस्थान के जो है जैसलमेर, नागौर, फलौदी समेत दूसरे कई ज़िलों में जो है अंकुरण की समस्या देखने को मिल रही है, जैसे कि हमारे किसान भाई ने भी कमेंट करके बताया। अब तापमान में थोड़ी थोड़ी गिरावट आ रही है तो इसमें क्या होगा कि अब बुआई का ये मुफीद समय है तो ऐसे में बुआई दोबारा से कर सकते हैं जिसका फुटाव नहीं हुआ। हालाँकि देरी तो हुई है, क्योंकि तापमान बढ़ने की वजह से जीरे की जो बुआई है उसमें करीब करीब 20 से 25 दिन का डिले फ़िलहाल देखने को मिल रहा है। हालाँकि अब धीरे धीरे थोड़ा जब तापमान गिरेगा तो बुआई का जो रकबा है थोड़ा सा बढ़ सकता है। गुजरात के अगर डाटा की बात करें भाई तो जो है 25 नवंबर 2024 तक सत्तावन हज़ार नौ सौ पंद्रह हेक्टेयर में जीरे की जो है बुआई हुई है, जबकि पिछले साल इस साल की समान अवधि में जो है दो दशमलव चार चार लाख हेक्टेयर की बुआई हुई थी, यानी कि करीब करीब छिहत्तर प्रतिशत तक कम आंकड़ा भी देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी क्या है कि मौसम थोड़ा सा सुधार इसमें आएगा, यानी कि अभी जो है तापमान गिरेगा तो फिर जो है जीरे की बढ़ोतरी होगी। तो जो अभी पीछे कवर छूट गया है, यानी कि जो अभी देरी हुई है और पीछे का जो समय है उसको जो है कवर कर लेंगे, यानी कि रफ्तार थोड़ी बढ़ेगी। हालाँकि देखिए ऊँचे तापमान की वजह से बुआई में तो देरी हुई है, इसमें कोई दो राय है नहीं, और इस वजह से बुआई तो हुई है और ऊँचे तापमान की वजह से जो है कुछ लोगों ने पहले भी जीरा बोया था राजस्थान में, तो वहाँ पर अंकुरण कम हुआ, फुटाव कम हुआ। अब यह है कि बुआई जो है 20 दिसंबर तक बढ़ने की संभावना कई जानकार जता रहे हैं, क्योंकि किसान जो है जीरे की बुआई एक बार फिर से करते हुए दिखाई देंगे। तो रकबा पिछले साल से थोड़ा सा कम तो रह सकता है, लेकिन कमोबेश बराबर ही रह सकता है, क्योंकि देखिए देरी तो हुई है, लेकिन कई जानकार बता रहे हैं कि देरी हुई है तो कवर थोड़ा ठीक होगा, और जब अब सर्दी थोड़ी लेट आ रही है तो सर्दी भी लंबी होगी थोड़ी सी, तो उसका फ़ायदा जो है फसल को भी मिलेगा। तो फ़िलहाल तो संभावना है अभी, और जो है जीरा की जो बुआई की जो रिपोर्ट है वो दिसंबर के आसपास अब आएगी, पंद्रह दिसंबर के आसपास जो है दूसरी रिपोर्ट आएगी, और तब एक मोटा मोटा अंदाज़ा मिल पाएगा कि भाई बुआई जो है कितनी उसमें रिकवर देखने को मिले, यानी कि कितनी बुआई ने कवर किया, कि जो बुआई पीछे छूट गई थी तो अब कितनी बुआई ज़्यादा देखने को मिल रही है, जिसका असर जो है इसके भाव पर आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। लेकिन बड़ी बात यह है कि कम बुआई के बावजूद जो है अभी जीरा के भाव में थोड़ा उतना सुधार देखने को नहीं मिल रहा जितना सुधार दिखना चाहिए था। हुआ क्या है कि अभी थोड़ी डिमांड थोड़ी कम है, सुस्त है, इंटरनेशनल मांग तो सुस्त है ही, घरेलू मांग भी अभी जीरे में नहीं देखने को मिल रही है। और फिलहाल जो है कैरी ओवर स्टॉक, यानी कि पिछले साल का जो बकाया है जीरे में, वो भी ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। भाई गुजरात के जो है जीरा की बुआई के डाटा तो हमने आपको बताए ही, साथ ही गुजरात में दोस्तों अगर हम सौंफ के, इसबगोल के, इनके डाटा की बात करें और चाहे फिर धनिया के डाटा की बात करें जो रिपोर्ट आई है सामने, तो उसके मुताबिक जो है धनिया में देखिए बुआई थोड़ी कम देखने को मिल रही है फ़िलहाल। और जो मैं आपको बताऊं कि भाई इसबगोल की जो बुआई है वो भी थोड़ी कम देखने को मिल रही है। दोस्तों, गुजरात में 25 नवंबर 2024 तक धनिया की जो बुआई है 15,955 हेक्टेयर में देखने को मिली है, जबकि पिछले साल की समान अवधि में ये बुआई छप्पन हज़ार सात सौ सैंतीस हेक्टेयर में देखने को मिली थी। दूसरे शब्दों में कहें तो तापमान ज़्यादा होने की वजह से, मौसम अनुकूल नहीं होने की वजह से बुआई थोड़ी कम हो रही है और इस साल ऐसा हो सकता है कि बुआई थोड़ी कम हो। सौंफ की बात करें तो भाई गुजरात में 25 नवंबर 2024 तक सौंफ की जो बुआई है 9323 हेक्टेयर में देखने को मिल रही है, जबकि पिछले साल की समान अवधि में ये बुआई अड़सठ हज़ार छः सौ तेईस हेक्टेयर में देखने को मिली थी। इस साल किसानों को जो है दोस्तों सौंफ में अच्छा भाव भी नहीं मिला, जिस वजह से सौंफ की जो है बुआई उन, उनकी तरफ जो है उनका रुख कम रह सकता है। अब गुजरात का इसबगोल का बुआई का डाटा की बात करते हैं तो 25 नवंबर 2024 तक इसबगोल की जो बुआई है 1145 हेक्टेयर में देखने को मिली, जबकि पिछले साल की समान अवधि में यह बुआई चार सौ चौरानवे हेक्टेयर में जो है दोस्तों देखने को मिली थी। तो देखिए अभी ये बुआई का जो डाटा है गुजरात का है, राजस्थान का डाटा अभी आया है नहीं, तो संभावना ये है कि बुआई तो थोड़ी कम होगी, लेकिन चूँकि अभी मौसम थोड़ा अनुकूल होने लगा है, थोड़ा तापमान गिर रहा है, यानी कि ठंड थोड़ी बढ़ रही है, तो ऐसे में बुआई कितनी कवर करती है ये देखने वाली बात जो है होगी दोस्तों। फ़िलहाल अगर एक प्रतिशत के हिसाब से देखें तो गुजरात में जो है धनिया की जो बिजाई है वो केवल दस प्रतिशत, इसबगोल की बुआई जो है पाँच दशमलव पाँच नौ प्रतिशत और सौंफ की जो है बुआई बारह दशमलव छः पाँच प्रतिशत दर्ज की गई है। राजस्थान में भी फ़िलहाल जो है बुआई थोड़ी पिछड़ रही है, जिसका असर जो है दोस्तों उत्पादन पर आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। तो ऐसे में एक हमारा मोटा मोटा अनुमान ये है कि पाँच से सात परसेंट और अधिकतम जो है दस प्रतिशत तक जो है धनिया और जीरा की जो रकबा है वो घट सकता है। और देखिए अभी आने वाले दिनों में रमज़ान की जो है विदेशी मांग निकलेगी जीरे और धनिए में, तो उसका भी असर जो है भाव पर आने वाले दिनों में देखने को ज़रूर मिलेगा। फ़िलहाल फ़िलहाल मौजूदा डेटा तो ये कहता है कि गुजरात में जीरा, धनिया, इसबगोल की जो है बुआई घटी है और राजस्थान में भी कमोबेश यही हाल है। रोज़ाना भाव की जानकारी समय समय पर तेज़ी मंदी की रिपोर्ट, अंतर्राष्ट्रीय भाव की जानकारी, निर्यात भाव की जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप की सेवा से भी जुड़ सकते हैं दोस्तों। हालांकि इस सेवा के लिए आपको मामूली शुल्क चुकाना पड़ सकता है। जानकारी अगर आपको अच्छी लगती है भैया तो the young kisan channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले और जो भी नई वीडियो, नई जानकारी, नई रिपोर्ट हम दें वो तुरंत आप तक पहुंचे और आप जो है उसे देखकर अपनी रणनीति बनाकर मुनाफा कमा पाएँ। जानकारी अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, एक बात और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके इलाके में जीरा की बुआई का क्या हाल है, धनिया की बुआई का क्या हाल है, सौंफ की बुआई का क्या हाल है, इसबगोल की बुआई का क्या हाल है। आप कमेंट करके अपने क्षेत्र का नाम लिखिए, अपने गांव का नाम लिखिए और हाल बताइए। और अगर आपके खेत का वीडियो आप जो है भेज सकते हैं तो जो नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, अपने खेत की जीरे की बुआई का वीडियो, धनिया की बुआई का वीडियो, इसबगोल की बुआई का वीडियो, सौंफ की बुआई का वीडियो जो है इस व्हाट्सअप नंबर पर आप हमको भेज सकते हैं अपने गांव और ज़िले के नाम के साथ में और अपने नाम के साथ में। तो वो वीडियो जो है हम प्रकाशित करके आप सब सब लोगों तक बताएंगे भाई किस ज़िले में क्या हाल चल रहा है। वीडियो दिखाने से ये होता है कि लोगों को एक मोटे मोटी सटीक जानकारी मिल जाती है कि किस इलाके में फसल का क्या हाल है। और यही देखिए, फसल के हाल पर ही आने वाले दिनों में आपके जीरे का, धनिए का, इसबगोल का, सौंफ का भाव जो है रहेगा, यानी कि उस पर निर्भर करेगा। तो ये जानकारी जो है आप तक the young kisan channel पिछले कई सालों से सटीकता से पहुंचाता आ रहा है और आगे भी जो है पहुंचाता रहेगा। जानकारी अगर आपको अच्छी लगती है भैया तो the young kisan channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान। और हाँ, वीडियो भेजना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। नमस्ते।